यह मिर्च की फ़सल है। आप जहाँ भी देखेंगे, आपको मिर्च ही मिर्च दिखाई देगा। किसान ने बड़ी मेहनत करके मिर्च की फ़सल तैयार की। समय से बीज डाला, खाद डाला, दवा डाला, लेकिन फल ज़्यादा अच्छे नहीं निकले। भीषण गर्मी में मई के महीने में ही इसकी नर्सरी तैयार की गई थी और फिर इसे जून में लगा दिया गया था कि ताकि समय से पहले फली निकलेगी तो किसान को फ़ायदा होगा। सब कुछ सही था, फल भी है अच्छा अच्छा फल लगा है, आप देख लीजिए। लेकिन समय ने ऐसा करवट बदला, नुकसान होना शुरू हो गया। मिर्च में रेट नहीं मिल रहा है किसान को। बड़ी मेहनत के बाद, बड़ी लागत के बाद फ़सल तो तैयार, फ़सल को छोड़ दिया गया है, इसे तोड़ा नहीं जा रहा है। अब उम्मीद है कि ये पके हुए मिर्च सूख जाएँगे, तब फिर इनकी बिक्री की जाएगी। पके हुए मिर्च का भी भाव अच्छा मिलता है, लेकिन क्या पता मार्केट और मौत का कोई भरोसा नहीं, कब आ जाए कब चली जाए। तो ये पके हुए मिर्च भी तोड़ के सुखाए जाएँगे, लेकिन अगर हरे हरे बिक जाते हैं तो ज़्यादा फलत होती है, ज़्यादा उत्पादन होता है। तो रोज़ तोड़ेंगे तो ज़्यादा नए नए फूल निकलेंगे। आप देख सकते हैं पौधों पर नए फूल निकलना बंद हो चुके हैं, और जब फूल ही नहीं निकलेंगे तो नए फल कहाँ से आएंगे। और इन फलों की तुड़ाई नहीं हो पा रही है क्योंकि रेट इसका आठ रुपये दस रुपये किलो है, जबकि चार से पाँच रुपये किलो तुड़ाई का खर्चा आ जाता है। अब आप सोचिए किसान कितनी मेहनत करेगा और कहाँ से पैसा लाएगा, इसकी लागत निकलना मुश्किल हो जाती है। लेकिन खेती है, किसान करते हैं और घाटा फ़ायदा को छोड़कर सोचते हैं कि कोई न कोई लाभ मिलेगा, लेकिन कहीं से उम्मीद नहीं होती तो छोड़ देते हैं फ़सलों को। अब ये छोड़ी जा चुकी है, अब ये पकेगी और फिर इसको सुखा के रख लिया जाएगा। सुखाने के बाद हो सकता है कभी 200 का रेट आ जाता है किलो, कभी पचास रुपए किलो ही बिकता है। लेकिन इस समय हरी मिर्च का रेट बहुत ही ख़राब है, जिससे किसान भाइयों को बहुत नुकसान उठाना पड़ सकता है। आप लोग जुड़े हैं अगर तो कुछ लाइक सब्सक्राइब करके चैनल को हमसे जुड़े रहिए, ताकि किसानों की मदद होती रहे और उनकी समस्याओं को हम आप तक पहुंचाते रहें। जय हिंद साथियों।